नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का SJS Education YouTube चैनल पर दोस्तों आज आप ये एनिमेट सिसी की क्लास नमबर 11 देख रहे हैं ये दोस्तों फ्री क्लासे से इन में आपको लिमिटेड चीजे ही सीखने को मिलेंगी हमारा कंप्लेट कोर्स सीखने के लिए आज इक ग्यान बुक लर्निंग एप को डाउनलोड करें डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक पर क्लि कैसे आप लूप लिपसिंग करवा सकते हैं अगर आपके पास में कोई भी कैरेक्टर है अगर आप उसको बुलवाना चाहते हैं तो इसले आप कैसे बुलवा पाएंगे आज हम जानेंगे चलिए वीडियो शिरू कर लेते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं जैसे बेग्राउ कौसा होता है जो भी आप बोलना चाहते हीं जो भी आप डबिंग करते हैं उसका ओडियो उसके बाद में यहाँ पर लेक्टर और यह रहे एसके लिप्स लिप्स से कर रखी है इनको मैं यहां से काम करता हूं क्लियर फ्रेम कर देता हूं ठीक है अभी हमारे पास अलग लेयर पर हमारे पास में ओडियो हो चुका है लिप्स यहां पर अलग लेयर पर हैं और पुरा कैरेक्टर की जो बोड़ी है वो अलग लेयर पर है हमने जो भी कैरेक्टर आपको only animate CC के अंदर मिलती है दूसरी होती है loop lip sing जो कि आप easily अभी में आपको बता रहा हूँ वैसे कर पाएंगे और तीसरा एक उपाए हो रहे हैं आप manually भी lip sing कर सकते हैं तो यहां पर हम दो जो lip sing के उनको suggest करते हैं उनहीं में से एक है loop lip sing अब यहां पर आप lip sing कैसे करवा होगे देखो audio यह रहा lip sing के जो सारे पोसे वो सिंबल के अंदर है आपको यहां पर मिलेंगे अब जैसे जहां से भी audio इस्टार्ट होड़ता है न वहां पर आपको केवल f6 करना है एक frame को add कर लेना है और उसके बाद में lips पर आपको क्लिक करक यहां पर देखिए आपको एक आपको first का option दिख रहा होगा और यहां पर आपको देखिए so Say loop लोप दिख रहा होगा ओर यहां पर आपको single frame दीखेगी जाहंसे बहुं से भी आपको animation मैंने इसको वापस से one कर दिया और इसको मैंने single frame कर दिया अब देखिए बीच में ये बोलना शुरू हो चुका है अब इसी के तरह हम यहाँ पर भी करेंगे यहाँ पर हमने क्लिक किया यहाँ पर हमने क्लिक करके इसको लूप कर दिया उसके बाद में वापस से इस जगे पर आई इस जगे पर हमने इसको one करके single frame कर दिया एक बार loop करना है एक बार single frame करना है और कि उसी के बाद यहाँ पर हमने loop करके यहाँ पर खतम हो रहा है तो यहाँ पर app 6 करके यहाँ पर हमने one लिख दिया और single frame कर दिया अब यहाँ पर आप देखोगे कि पूरी lip sync automatically हो चुकी है उसके बाद में हम क्या करते हैं जो यह audio जो है इसको हम यहाँ से copy करके home पर paste कर लेंगे और यहाँ से मैं आपको control एंटर करके दिखाता हूँ अब जैसे मैंने इसको paste कर दिया अब यहाँ पर हमें क्या करना है जितनी भी audio रहेगी वहाँ तक हमें F5 करके रखना है उसके बाद में हम control एंटर करेंगे ठीके तो दोस्तों इस तरीके से आप किसे भी character की lip sing करवा सकते हैं दोस्तों अगर आपको complete course सीखना है एनिमेशन का तो दोस्तों हमारा course जरूर जोइन करें description के अंदर link है ज्यान बूक learning एप से आपको complete course मिल जाएगा और जो cartoon वीडियोज होते हैं YouTube चैनल पर आपने देखे होंगे ठीक वैसे वीडियो हम बनाना सीख रहे हैं आशा करता हूँ यह वीडियो भी आपको काफी पसंद आया होगा जरूर से आपको कुछ नया जानने को मिला होगा इसी तरह के और वीडियोज देखने के लिए computer course सीखने के लिए SGS Education YouTube चैनल को subscribe जरूर करें साथ में notification bell को भी प्रेस करें और इस वीडियो को दोस्तों लाइक और शेर करें धन्यवाद